Hello friends, welcome back to s.a academy. आइए आज हम कंटिन्यू करते हैं money and credit chapter के पार्ट टू से। अभी तक जिन भी स्टूडेंट्स ने पार्ट वन नहीं देखा है वो ऊपर आई बटन पे क्लिक करके पार्ट वन देख लीजिए, because बिना पार्ट वन देखे आपको पार्ट टू समझ नहीं आएगा। और बहुत सारे बच्चे अभी ऐसे भी होंगे जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा, तो आप फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलना, because आप लोगों के लिए बहुत सारे इंटरेस्टिंग सेशंस आने वाले हैं और उन इंटरेस्टिंग सेशंस की अपडेट्स लेने के लिए बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं money and credit chapter के पार्ट टू से। पार्ट टू स्टार्ट करने से पहले मैं आपको प्रीवियस पार्ट का थोड़ा सा जिस्ट दे देती हूँ। लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था terms of credit के बारे में, जो मैंने सम अप करते टाइम बताया था कि हम terms of credit के बारे में नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। उससे पहले credit क्या होता है ये जानना आपके लिए ज़रूरी है। credit का मतलब होता है जब हम किसी भी पर्सन से, किसी बैंक से, किसी अथॉरिटी, ऑर्गेनाइजेशन या सोसाइटी से उधार लेते हैं, मतलब पैसा लेते हैं, लोन लेते हैं, तो उसे हम credit बोलते हैं। अब सम अप करते टाइम मैंने आपको ये बोला था कि जब भी हमें किसी से उधार लेना हो, मतलब हमें किसी से credit लेना हो, तो क्या वो credit लेना हमारे लिए इतना आसान होता है, कोई टर्म्स नहीं होते? तो जी हाँ, टर्म्स होते हैं। अगर हमें कभी भी किसी से credit लेना है तो उसके लिए कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस होती हैं, कुछ टर्मिनोलॉजीज होती हैं जिन्हें हमें पूरा करना होता है। अगर हम उन्हें पूरा नहीं करते हैं तो हमें credit नहीं मिल पाता, और वो डिपेंड करता है कि आप credit कहाँ से ले रहे हैं। बहुत सारे सेक्टर्स होते हैं, Formal एंड informal सेक्टर्स होते हैं, जिनके बारे में मैं अभी आपको आगे बताने वाली हूँ। तो सबसे फर्स्ट टॉपिक जो हम देखेंगे वो है terms of credit, कि किन बेसिस पे हमें किसी से भी credit मिलता है। और उन बेसिस में सबसे पहला और सबसे अटमोस्ट इंपॉर्टेंस रखने वाली चीज है हमारे लिए कोलेट्रल। कोलेट्रल हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है क्योंकि कोलेट्रल का मतलब होता है कोई एक ऐसा एसेट, वो एसेट किसी पर्सन की बिल्डिंग हो सकती है, कोई अथॉरिटी, कोई जगह जहाँ पे उसकी खुद की अथॉरिटी है, कोई व्हीकल हो सकता है, लाइफ स्टॉक्स हो सकते हैं, कुछ भी ऐसी चीज़ जो उस इंसान की खुद की है, जो जिसे वो ओन करता है, वो चीज़ उसे जिस भी इंसान से वो बोरो करता होता है, मतलब लेंडर होता है, लेंडर के पास अपनी कोई चीज़ रखनी पड़ती है, अपना कोई भी एसेट, अपना फ्लैट, अपनी प्रॉपर्टी, अपनी बिल्डिंग, अपनी गाड़ी, ऐसी कोई चीज़ उनके पास रखनी होती है ताकि लेंडर के पास ये श्योरिटी हो कि मैं जिस इंसान को पैसे दे रहा हूँ, अगर कल को कोई ऐसी सिचुएशन आ जाती है कि ये इंसान मेरे पैसे मुझे चुका नहीं पाता है, तो एटलीस्ट मेरे पास एक श्योरिटी के लिए ये एसेट है जिस एसेट से मैं इसका ये लिया हुआ कर्जा बराबर कर सकता हूँ। तो कोलेट्रल इसलिए हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि कोलेट्रल लेंडर के लिए एक सिक्योरिटी का काम करता है। अगर कल को बोरोअर पैसे वापस नहीं करता तो आप किसी भी सेक्टर से लोन लेंगे, हर उस सेक्टर में कोलेट्रल की रुकावट जरूर आती है बोरोवर्स के लिए। अब नेक्स्ट थिंग जो है हमारे पास वो है इंटरेस्ट रेट। Because obviously हम किसी से लोन ले रहे हैं, हम किसी से कर्जा ले रहे हैं, तो credit उठाने के लिए इंटरेस्ट रेट बहुत ज़्यादा मैटर करता है। हाँ, ये ज़रूर होता है कि कहीं इंटरेस्ट रेट ज़्यादा होता है, कहीं कम होता है, वो डिपेंड करता है, बट इंटरेस्ट रेट होता ही होता है। नेक्स्ट थिंग है डॉक्यूमेंटेशन।
Why documentation is necessary? क्योंकि अगर हम कहीं Formal सेक्टर से लोन लेते हैं, हम किसी कोऑपरेटिव या किसी बैंक से लोन लेते हैं, तो वहाँ पे डॉक्यूमेंटेशन हमारे लिए मस्ट होती है, बिकॉज वो हमारा आइडेंटिटी होती है कि हम कौन हैं, हम कहाँ से आए हैं, हम क्यों ले, लोन ले रहे हैं, ये सारी चीज़ें हमारे डॉक्यूमेंटेशन में कवर होती हैं। And very last thing is mode of repayment. Mode of repayment भी ज़रूर देखा जाता है, क्योंकि ऑब्वियसली जिस भी इंसान से आप कर्जा ले रहे हैं, credit ले रहे हैं, वो ये तो ज़रूर देखेगा कि आप उसे पैसा वापस चुकाएंगे कैसे, किस रूप में उसके पास पैसा आएगा, ये देखना उनके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो ये हुए हमारे termsofcredit, जिससे हमें ये पता चलता है कि हमारे लिए कर्जा लेना इतना आसान नहीं है। हमारे को कुछ टर्म्स, कुछ टर्मिनोलॉजीज, कुछ कंडीशंस को पूरा करना होता है, जिसके बाद ही हमें किसी से भी उधार मिल सकता है। अब नेक्स्ट थिंग जो हम इस चा-, इस वीडियो में डिस्कस करेंगे वो है बहुत important formal and informal sectors of credit. हमें कहाँ कहाँ से लोन मिलता है वो दो सेक्टर्स में डिवाइडेड है, और वो है formal sector and informal sector. और उसे पढ़ने से पहले मैं आपको दो स्टोरीज बताने वाली हूँ, बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरीज हैं। अगर उन स्टोरीज को आपने समझ लिया तो इन सेक्टर्स को समझना आपके लिए बहुत आसान होगा। आइए देखते हैं, हम यहाँ पे दो लोगों की बात करेंगे। जो पहला है हमारे पास वो है श्यामलाल, और दूसरी जिस लेडी के बारे में मैं आपसे बात करूंगी वो लेडी है रमा। ये दोनों स्टोरीज आपकी एनसीईआरटी बुक में गिवन है। अब श्यामलाल की जो स्टोरी है वो ये है कि हर सीजन श्यामलाल को कल्टीवेशन करनी होती है और कल्टीवेशन करने के लिए श्यामलाल को पैसे उधार लेने होते हैं। पहले तक तो श्यामलाल अपने गांव के एक मनी लेंडर से पैसे उधार लेता था और उसे 5% पे वहां से पैसे उधार मिल जाते थे, बट धीरे धीरे इसने एक एग्रीकल्चरल ट्रेडर से पैसे उधार लेना स्टार्ट करा। अब वो जो ट्रेडर था वो उसे 5% पे नहीं 3% इंटरेस्ट पे पैसे उधार दे देता था, और वो जो इसे पैसे उधार देता था वो इसकी कल्टीवेशन की बिगिनिंग में इसे कुछ एग्रीकल्चरल टूल्स दे देता था, जिसके बेसिस पे ये अपना कल्टीवेशन स्टार्ट कर देता था। और उसके साथ ही वो इससे एक डील भी करता था, ये डील करता था कि जब तुम्हारी फसल उगेगी, जब हार्वेस्ट होगी, तो वो क्रॉप तुम मुझे सेल करोगे। अब ये जो डील होती थी, ये डील ट्रेडर के पास एक सिक्योरिटी के रूप में होती थी कि श्यामलाल उसके पैसे तो जरूर चुकाएगा क्योंकि उसने उसे लोन दिया है, और वो जो क्रॉप वो उगाएगा, जो वो फसल उगाएगा, वो फसल उसे उस ट्रेडर को बेचनी पड़ेगी। अब इसमें ट्रेडर का एक फायदा और होता है, क्योंकि हार्वेस्टिंग के बाद जनरली जो क्रॉप होती है वो एंड सीजन में सस्ती हो जाती है। तो ट्रेडर ये फायदा देखता है कि श्यामलाल वो सस्ती क्रॉप ट्रेडर को बेचेगा तो ट्रेडर को सस्ती क्रॉप बेचने पे और खरीदने पे प्रॉफिट होगा। तो इसीलिए श्यामलाल यहाँ पे एक ऐसी सिचुएशन में है जहाँ पे उसे कर्जा लेना पड़ता है, credit लेना पड़ता है, और वो credit की वजह से एक ऐसी सिचुएशन में फंस जाता है कि उसे उस credit के ऊपर इंटरेस्ट के तौर पर अपनी क्रॉप भी देनी पड़ती है, वो इतने ज़्यादा फायदे में नहीं रह पाता।
वहीं पे ये सिचुएशन है रमा नाम की एक लेडी की। ये लेडी जो है ये वहीं नेबरिंग फील्ड में एक एग्रीकल्चरल लेबरर है। अब इसके साथ भी ऐसी सिचुएशन है कि पूरे साल में कुछ कुछ मंथ्स, कंप्लीट मंथ्स ऐसे होते हैं जब इसके पास ऐसी सिचुएशन होती है नो वर्क टू डू। जब इसके पास कोई काम नहीं होता है करने के लिए तो उस समय में ये अपने घर का काम कैसे चलाएगी। अगर ऐसी सिचुएशन में इसके ऊपर कोई एकदम सडन इलनेस आ जाती है या इसके घर का कोई ऐसा काम आ जाता है जिस काम को पूरा करने के लिए इसे पैसों की ज़रूरत पड़ती है, तो उस समय में इसकी मदद करता है इसका लैंड ओनर। तो इसीलिए इसके पास एक सिक्योरिटी है कि अगर मुझे कभी भी पैसों की ज़रूरत है तो मुझे ये पैसे देगा मेरा लैंड ओनर। वो लैंड ओनर इसे बहुत बुरी तरीके से ट्रीट करता है, छुट्टियाँ नहीं देता, काम से निकालने की धमकी भी देता है, बट फिर भी ये उस काम को, उस जॉब को नहीं छोड़ सकती। ये वहाँ पे एम्प्लॉयड रहती है बिकॉज इसे एक सिक्योरिटी है कि अगर मुझे कभी भी ज़रूरत पड़ती है तो मेरे पास मेरा लैंड ओनर है जो मुझे पैसे ज़रूर दे देगा। और जनरली वहाँ पर जो लैंडलेस लेबरर्स हैं, सोनपुर नाम की एक विलेज की ये कहानी है, तो जनरली वहाँ पे जितने भी लैंडलेस लेबरर्स हैं उनके पास यही सिक्योरिटी है कि वो जहाँ पे एम्प्लॉयड हैं वहाँ पे जो लैंड ओनर्स हैं वो उन्हें ज़रूरत के समय में पैसे ज़रूर दे देंगे, तो उनका काम वहाँ से चल जाता है। आज की सिचुएशन में भी रमा के ऊपर पांच हजार रुपए का उधार है जो इसे अपने लैंड ओनर को चुकाना है, and she is in very bad condition कि अब मैं इस समय पे इंटरेस्ट चुकाऊं, मैं उसे उसके पैसे चुकाऊं, मैं यहाँ पे उसके लिए कॉन्टिन्यूसली काम करती रहूं, अपने घर के जो कोर्स हैं उन्हें कंप्लीट करूं या क्या करूं। तो ये प्रॉब्लम्स फार्मर्स को, लेबरर्स को, ट्रेडर्स को, सबको बहुत ज़्यादा फेस करनी पड़ती है। अब ऐसी सिचुएशन में उनकी लाइफ में बहुत ही टिपिकल रोल प्ले कर रहा है credit. अब बात यहाँ पे यही उठती है कि अगर credit उन्होंने लिया है तो credit उन्होंने लिया किससे है। तो यहाँ पे I am going to tell you कि हमारे पास credit के लिए दो इंपॉर्टेंट सेक्टर्स हैं। वो जो सेक्टर्स हैं वो हैं formal sector and informal sector. तो आप लोगों ने जनरली english में पढ़ा होगा ना, formal letter and informal letter writing, तो बस वहीं से रिलेट कर लीजिए इसको। Formal सेक्टर में हमारे पास सबसे पहले आते हैं banks, एंड informal सेक्टर में एंड informal सेक्टर में वहीं पे हमारे पास आते हैं जो हमारे रिलेटिव्स होते हैं, हमारे फ्रेंड्स होते हैं, जो ट्रेडर्स होते हैं जिन्हें हम जानते हैं, जो मनी लेंडर्स होते हैं, वो सब आ जाते हैं informal सेक्टर में। और Formal सेक्टर में अनदर वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट जिसके ऊपर बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है वो है cooperatives. Cooperatives भी Formal सेक्टर का ही एक पार्ट होते हैं। और informal सेक्टर में मैंने आपको बताया जैसे कि मनी लेंडर्स हैं एंड रिलेटिव्स हैं ये आते हैं informal सेक्टर में। नाउ क्वेश्चन here arises कि किससे लोन लें, credit किससे लें, कौन credit हमें आसानी से दे देगा। अब मैं इस बारे में आपको बताती हूँ। तो यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है हमारे चैप्टर में cooperatives के बारे में। cooperatives कौन होते हैं? cooperatives होते हैं पर्टिकुलरली एक ग्रुप ऑफ लोग जो इकट्ठे मिलकर के कोऑपरेटिव सोसाइटी बना लेते हैं। ये कोई भी लोग हो सकते हैं, ये वीवर्स की सोसाइटी भी हो सकती है, ये फार्मर्स की सोसाइटी भी हो सकती है, इंडस्ट्रियल वर्कर्स की सोसाइटी भी हो सकती है। ये कुछ वो लोग होते हैं जो इकट्ठे मिल जाते हैं और पर्टिकुलर टाइम पीरियड्स में ये पैसे इकट्ठे करते रहते हैं। जब ये वो डिपॉजिट्स अपने पास करते हैं तो इनका सोचना ये होता है कि जिस समय में हमें ज़रूरत होगी हम इस डिपॉजिट को बैंक के पास एज अ कोलेट्रल रखेंगे और इस कोलेट्रल के बेसिस पे हम बैंक से लोन उठाएंगे और फिर वो लोन हम सब मेंबर्स मिलके चुकाएंगे। Once this loan will be completed, ये साइकिल हमारी कंप्लीट हो जाएगी, तो उसके बाद हमारी नेक्स्ट साइकिल फिर से स्टार्ट होगी, हम फिर से पैसे डिपॉजिट करेंगे और फिर से उस डिपॉजिट को बैंक के पास कोलेट्रल के रूप में रख के लोन उठाएंगे। तो जनरली जैसे फार्मर्स, फॉर एग्जांपल कृषक कोऑपरेटिव सोसाइटी है, तो ये जो सोसाइटी होती है ये इकट्ठे मिलकर लोन कब उठाती है? जब इनका सोइंग सीजन होता है, जब इन्हें फसल के लिए सामान खरीदना होता है, जब इन्हें इंप्लीमेंट्स चाहिए होते हैं, टूल्स चाहिए होते हैं, तो ये इकट्ठे वो टाइम डिसाइड करके मेंबर्स अपनी सोसाइटी बनाकर और उस समय में ये बैंक से लोन अपनी डिपॉजिट्स को एज अ कोलेट्रल रख के उठा लेते हैं। एंड वहां पर cooperatives के सेंस में भी जो रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है वो कम होता है, क्योंकि बैंक इनसे रेट ऑफ इंटरेस्ट कम चार्ज करता है। तो अब यहाँ पे बात हो गई cooperatives की। नाउ नेक्स्ट पर्सन जो हमारे पास Formal सेक्टर में होते हैं और बहुत इंपॉर्टेंट हैं वो है banks। banks हमारे पास Formal सेक्टर में इसीलिए आते हैं क्योंकि banks एक ऐसी अथॉरिटी है और उन banks को रेगुलेट करने के लिए banks के ऊपर जो डंडा खड़ा है वो डंडा है RBI का। तो RBI, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, वो एक ऐसी अथॉरिटी है जो सारे के सारे banks को रेगुलेट करती है। RBI का काम ये देखना होता है कि सारे के सारे banks जो हैं वो सिर्फ प्रॉफिट मेकिंग बिजनेस तो नहीं कर रहे, वो स्मॉल ट्रेडर्स को, स्मॉल पीजेंट्स को, फार्मर्स को, लेबरर्स को, सबको लोन देते हैं या नहीं देते। इसके अलावा RBI का फंक्शन ये देखना होता है कि banks, छोटा बैंक, बड़ा बैंक, हर तरीके के बैंक मिनिमम बैलेंस मेंटेन करके चल रहे हैं या नहीं चल रहे। वो हर समय पे कुछ पीरियोडिकल्स पे वो बैंक के पास क्या जमा राशि है वो भी चेक करते हैं और हर पर्टिकुलर पीरियड ऑफ टाइम पे वो बैंक से रिपोर्ट भी मांगता है कि आप रिपोर्ट दीजिए, आपका यहाँ से लोन कितना दिया जा रहा है, आप कितना इंटरेस्ट रेट ले रहे हैं, आपकी यहाँ पे जो साइकिल चल रही है, आपकी बैंक में जो पैसों का लेन देन चल रहा है वो क्या है, वो पूरी रिपोर्ट RBI बैंक से लेता है। तो इसका मतलब इंडिया में RBI एक ऐसी अथॉरिटी है जो banks को सुपरवाइज करती है, जो banks के सर पे एक डंडा बन के उन्हें देखता है, उन्हें गाइड करता है, उन्हें मॉनिटर करता है।
तो ऑल राइट, banks की सिचुएशन हमारे पास यहाँ पे हो गई, इसीलिए banks जो हैं वो बहुत ही प्रॉपर तरीके से loans देते हैं। They need documentation, complete documentation, उन्हें कोलेट्रल बिल्कुल प्रॉपर तरीके से चाहिए होता है। इंटरेस्ट रेट, इंटरेस्ट रेट पे अभी हम आएंगे क्योंकि Formal सेक्टर और informal सेक्टर दोनों के इंटरेस्ट रेट में फर्क होता है। एंड banks जो है वो ऑब्वियसली प्रॉपर प्रोसीजर के साथ ही credit देंगे एंड मोड ऑफ रीपेमेंट भी उनके लिए जानना बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि बैंक एक प्रोसीजर, एक टाइम लिमिट के बाद लोगों से वो पैसा वापस लेना स्टार्ट करता है विद पर्टिकुलर इंटरेस्ट रेट। तो अब यहाँ पे बात हुई हमारी banks की, बट अब क्या वो लोग जो छोटे-छोटे फार्मर्स हैं, जो लेबरर्स हैं, जो गांव में रहते हैं, क्या उनके पास प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन होती है? क्या वो लोग बैंक से इजीली पैसा उधार ले सकते हैं? So the answer is no, क्योंकि उन लोगों के पास सबसे पहली बात होती है कि कोलेट्रल नहीं होता। ये प्रॉब्लम बहुत सारे स्मॉल लेबरर्स एंड फार्मर्स को फेस करनी पड़ती है। सेकेंड इंपॉर्टेंट थिंग इज कि उनके पास डॉक्यूमेंटेशन पूरे नहीं होते और डॉक्यूमेंटेशन जो हैं फार्मर्स, लेबरर्स, इन सब की लाइफ में बहुत बड़ी अड़चन बनती है जब इन्हें बैंक से लोन लेना पड़ता है। तो अब ऐसी सिचुएशन में वो लोग रश करके जाते हैं informal सेक्टर पे। अब informal सेक्टर पे वो किससे उधार लेने जाते हैं? वो या तो मनी लेंडर्स से पैसे लेते हैं या फिर वो अपने फ्रेंड्स, रिलेटिव्स से पैसे लेते हैं जिन्हें वो जानते हैं, तो इसीलिए वो उनको अप्रोच करके और उनसे पैसे लेते हैं। अब क्वेश्चन यहाँ पे ये खड़ा होता है कि इनमें फर्क क्या है? भाई Formal से ले लो, informal से ले लो, credit तो credit है, किसी से भी ले लो। फर्क यहाँ पे ये खड़ा होता है कि सबसे इंपॉर्टेंट बात मैंने आपको ये बताई कि अगर हमें Formal सेक्टर से कोई कंप्लेंट है, हमें Formal सेक्टर से कोई इशू है, तो हम अप्रोच कर सकते हैं बिकॉज एक ऐसी अथॉरिटी है जो Formal सेक्टर के सर पे है, उसे सुपरवाइज करती है, एंड दैट इज RBI. बट अगर हम informal सेक्टर के केस में देखें तो ऐसी कोई अथॉरिटी नहीं है। यहाँ पे जो borrowers होते हैं वो फंसते हैं क्योंकि कभी-कभी ऐसा देखा जाता है कि मनी लेंडर्स उन लोगों को हैरास करते हुए नजर आए हैं, मनी लेंडर्स उनसे ज़बरदस्ती ज़्यादा अमाउंट लेते हुए नजर आए हैं, मनी लेंडर्स कोई रिकॉर्ड नहीं मेंटेन करते, तो वो ज़बरदस्ती किसी भी समय उनसे अपना पैसा वापस मांगते हैं। बट लोगों को सहूलियत इसलिए होती है क्योंकि कुछ केसेस ऐसे होते हैं जब मनी लेंडर्स और वो आपस में फ्रेंड्स हैं, वो काफ़ी समय से गांव में रहते हैं, वो एक दूसरे को जानते हैं, तो उन्हें कोई इशू नहीं होता। अगर उनका पिछला लोन अभी बकाया है वो तब भी जाकर अपनी जानकारी के बेसिस पे, अपने फ्रेंडली रिलेशंस के बेसिस पे उनसे न्यू लोन अप्लाई कर लेते हैं और मनी लेंडर्स वो दे देते हैं। कभी-कभी तो ऐसा भी होता है कि मनी लेंडर्स उन लोगों को विदाउट कोलेट्रल लोन दे देते हैं, तो इसीलिए वो लोग मनी लेंडर्स के पास जाना प्रेफर करते हैं। बट वहां पे वो एक लॉस में है कि उनके सर पे तो कोई अथॉरिटी ही नहीं है ना, उनके सर पे तो कोई डंडा है ही नहीं जिसे जाकर वो कंप्लेंट कर सकें और बता सकें कि हमारे साथ गलत हो रहा है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज कि अगर आप informal सेक्टर से लोन लेते हैं तो यहाँ पे इंटरेस्ट ऑफ रेट, जो इंटरेस्ट है वो होता है हाई।
क्योंकि अथॉरिटी तो कोई है ही नहीं, कोई देखने वाला है नहीं, तो इंटरेस्ट रेट अपनी मर्जी से लो, कोलेट्रल भी नहीं ले रहे, डॉक्यूमेंटेशन भी नहीं ले रहे, तो इंटरेस्ट तो ज़्यादा लेंगे ही। एंड वहीं पे जो बैंक होता है उनका इंटरेस्ट रेट जो informal सेक्टर्स होते हैं उनके कंपैरिजन में कम होता है। तो इसीलिए अब यहाँ पे हम इस समरी पे आते हैं कि इसका मतलब जो banks है, जो Formal सेक्टर है, उन्हें अपनी साइकिल को कुछ इतना स्मूथ करना चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा जो रूरल एरियाज में रहने वाले लोग हैं वो यहाँ से उधार ले सकें, सो that उन्हें फ़ायदा हो, वो लॉस में ना हो, वो किसी मनी लेंडर के हाथों हरास ना किए जाएं और उनकी सेविंग्स ऑब्वियसली उनके हाथ में पैसा तो आए। तो इसीलिए जब उनका कम इंटरेस्ट रेट लगेगा तो उनको फ़ायदा होगा, क्योंकि हमने उन दोनों स्टोरीज में देखा था ना, श्यामलाल और रमा की स्टोरी में, कि उन लोगों को कितना नुकसान हो रहा था। तो जब informal सेक्टर से लोन लिया जाता है तो कभी-कभी फार्मर्स, लेबरर्स के साथ ऐसा होता है कि उन्हें इतना ज़्यादा इंटरेस्ट रेट चुकाना पड़ता है कि वो इंटरेस्ट इतना ज़्यादा होता है कि इतनी तो उनकी खुद की income भी नहीं होती। और ऐसी सिचुएशन में वो फिर से एक ऐसे चक्कर में फंस जाते हैं जिस चक्कर को हम बोलते हैं डेट ट्रैप। और उस ट्रैप से निकलना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट होता है क्योंकि वो यहाँ पे फंसते जाते हैं, उनके ऊपर इतना कर्जा हो जाता है उस इंटरेस्ट की वजह से कि वो उस कर्जे के अंदर ही डूब जाते हैं। सेविंग्स, एक्सपेंसेस, income, इन सब चीज़ों को वो भूल जाते हैं और उनके सिर पे सिर्फ एक तलवार लटक रही होती है, and that is interest. So this is very difficult for small labourers and farmers. इसीलिए हम यहाँ पे एक सोल्यूशन पे पहुंच सकते हैं कि जो हमारे Formal सेक्टर्स हैं उनको कहीं ना कहीं एक्सपैंड करना चाहिए, इंप्रूव करना चाहिए, सो that हर एक इंसान, सिर्फ रिच हाउस होल्ड्स नहीं, सभी लोग Formal सेक्टर से इजीली लोन एक्सेस कर पाएँ, credit ले पाएँ और सब लोगों को दिक्कत एटलीस्ट ना हो। अब ऐसा सिर्फ हम सोचने वाले तो है नहीं, ऐसा सोचने वाले और बहुत सारे लोग हैं जो ये सोचते हैं कि भाई बैंक से लोन लेने में दिक्कत होती है तो ऐसी सिचुएशन में क्या किया जाए। ऐसी सिचुएशन को सोच के कुछ लोग सामने आए और उन्होंने सामने आके एक सोल्यूशन दे दिया। वो सोल्यूशन था SHGs। SHGs के ऊपर बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है स्टूडेंट्स, रिमेंबर दैट। SHGs होते हैं Self help groups. अपनी मदद के लिए वो लोग खड़े हुए, वो लोग आगे आए और उन्होंने खुद की मदद के लिए एक ग्रुप बनाया। अब ये थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत कोऑपरेटिव से सिमिलर है, बट इसमें क्या इशू होता है कि इसमें बेसिकली बहुत ज़्यादा औरतें होती हैं, वो इकट्ठी होती हैं और वो एक जगह पर इकट्ठे होकर कुछ पैसे जमा करने की कोशिश करती हैं एवरी मंथ। वो पैसे जो वो जमा करती हैं वो बहुत थोड़ी सी अमाउंट होती है, it could be rupees twenty five to rupees hundred, जिसकी जितनी क्षमता है वो उतने पैसे दें और हर महीना वो उतने उतने पैसे लोग जोड़ते हैं। अब वो सारे poor हाउस होल्ड्स होते हैं, वो सभी रूरल एरियाज के लोग होते हैं, तो एनी सिचुएशन में जब उनमें से किसी इंसान को वो लोन लेने की ज़रूरत होती है, उनमें से कोई भी इंसान ऐसी सिचुएशन में होता है जब उसे पैसे की ज़रूरत है, तो Self help group के सारे के सारे मेंबर मिलकर डिसाइड करते हैं कि उसके ऊपर इंटरेस्ट रेट कितना चु-, लगाया जाएगा, वो कब पैसे वापस देगा, वो पैसे वापस किस रूप में देगा, किस मोड ऑफ पेमेंट में देगा, इस तरीके से वो सब डिसाइड करते हैं। और ये लोग फर्स्ट स्टेप में बैंक के पास नहीं जाते हैं, इनके पास खुद की जितनी जमा पूंजी होती है ये उठा करके उसे दे देते हैं और उस पर्टिकुलर पर्सन को वो जमा पूंजी बाद में इस ग्रुप को लौटानी होती है with particular rate of interest जो ये लोग उस पर चार्ज करते हैं। बट हाँ, ऐसा सिचुएशन है, ऐसा केस है कि जब ये Self help groups बार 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 ऐसे loans देने की एक्टिविटीज में पड़ते हैं और ये स्ट्रॉन्ग बेस अपना बना चुके होते हैं, उस सिचुएशन में फिर ये बैंक को अप्रोच कर सकते हैं और उस बिहाफ पे, उस बेसिस पे बैंक इन्हें लोन दे देता है। तो ऐसी सिचुएशन ढूंढी Self help group के लोगों ने, बेसिकली वुमेन ने, उन्होंने सिर्फ इसे पैसे लेने का जरिया नहीं समझा, औरतों को एक ऐसा जरिया भी मिल गया जहाँ पे बैठकर वो अपनी फैमिली प्रॉब्लम्स के बारे में डिस्कस करना स्टार्ट हो गई, जहाँ पे वो डोमेस्टिक वायलेंस और उनके घर में क्या-क्या कोर्स में डिफिकल्टीज हैं, डिस्क्रिपेंसीज हैं, वो उन्होंने ऐसे ग्रुप्स में बैठ के डिस्कस करना स्टार्ट कर दिया। तो कहीं ना कहीं Self help group की वजह से बहुत ज़्यादा फायदा हुआ और Self help groups जो हैं वो बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहे उन लोगों के लिए जिनके पास कोलेट्रल नहीं होता, जो कोलेट्रल के बिना लोन लेना चाहते हैं, वो लोग Self help group को अपने लिए एक बहुत बड़ा मसीहा समझने लगे और यहाँ से लोन लेने लगे। तो अब इस चैप्टर से हम एक अंत पे पहुंचते हैं, हम एक एंड पे पहुंचते हैं कि Formal और informal sector दोनों का ही सोसाइटी में होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बट कहीं ना कहीं व्हाट वी बिलीव इज कि Formal sector को ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपैंड करना चाहिए ताकि जितने भी रूरल हाउस होल्ड्स हैं वो अपनी सारी नीड्स पूरी कर पाएँ, वो टाइम टू टाइम credit ले पाएँ और वो ज़्यादा नुकसान में या डेट ट्रैप जैसी सिचुएशन में ना पड़ें। तो this is the end of the chapter. I hope आप सबको चैप्टर क्लियर हो गया होगा। अगर किसी को भी कोई डाउट है या किसी का कोई सजेशन है तो कमेंट बॉक्स में आइए, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और देखते रहिए s.a academy की सारी videos. Thank you for watching friends.